नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आपका sword india चैनल पर। मैं हिमांशु एक बार फिर से मौजूद हूँ एसएसटी क्लास टेंथ के ज्योग्राफी के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस के बारे में आपको बताने के लिए। आ, कुछ दिनों से वीडियो इसलिए नहीं आ पाया, थोड़ी सी तबीयत ख़राब थी, मगर अब बिल्कुल ठीक है, तो वीडियोस अभी रेगुलरली आएंगे। तो आज हम बात करने वाले हैं, क्योंकि हमने अभी चैप्टर वन टू थ्री तक देख लिया है, water resources तक, आज चैप्टर एग्रीकल्चर की बात करेंगे और समय बचा तो एक वीडियो और बनाएंगे आज मिनरल्स एंड एनर्जी रिसोर्सेज के बारे में, क्या इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं जो अभी तक आए हैं प्रीवियस ईयर में। तो जल्दी से चलते हैं, अपना शुरू करते हैं वीडियो लेक्चर। ठीक है, आपके जो भी क्वेश्चंस हैं वो आप मुझसे पूछते रहते हैं, मुझे अच्छा लगता है, आ, मगर आ, कुछ क्वेश्चंस आप इररिलेवेंट पूछ लेते हैं, उससे समस्या हो जाती है कि मैं रिप्लाई कैसे दूं उन इररिलेवेंट क्वेश्चंस का। तो ध्यान रखिएगा, रिलेवेंट क्वेश्चंस पूछिए और जो जिस वीडियो से रिलेटेड, जिस जो वीडियो रिलेटेड है उससे ही रिलेटेड पूछे तो आसान हो जाता है, क्योंकि अभी दो तीन लोग इस पे काम कर रहे हैं। पीयूष सर, अगर पीयूष सर के पे आप वीडियो पे आप साइंस का क्वेश्चन पूछेंगे या पूछेंगे सर compartment में ये आ गया, तो पीयूष सर कैसे जवाब देंगे, तो थोड़ी सी समस्या ये रहती है। जो compartment से रिलेटेड क्वेश्चन है वो मेरे वीडियोस पे पूछिए, और साइंस और ज्योग्राफी हम पढ़ा रहे हैं तो वहाँ पे उन सब्जेक्ट से रिलेटेड क्वेश्चंस पूछिए, हमें कोई समस्या नहीं है उसमें। ठीक है, तो चलिए लेक्चर को शुरू कर देते हैं बिल्कुल एकदम। ठीक है, ये आ गए हैं हम बोर्ड की तरफ। हाँ ठीक है, तो ये आ गया हमारा बोर्ड। ओके, तो आज की डेट डाल लेते हैं। डेट है आज ninth of July two thousand eighteen. Chapter channel है आपका अपना sword India, sword India channel पर हम हैं। तो एसएसटी के बारे में हम बात कर रहे हैं, उसमें जियोग्राफी, तो शॉर्ट में लिख देता हूँ ज्योग्राफी। चैप्टर है आज का फोर, इसका नाम है एग्रीकल्चर। तो एग्रीकल्चर के बारे में हम लेने वाले हैं, क्या क्या इंपॉर्टेंट इसके क्वेश्चंस अभी तक आए हैं। और जैसा कि मैंने आपको बताया था, ये विद्या क्वेश्चन बैंक जो है उससे हम रेफरेंस लिए हैं, इन्होंने हमें स्पॉन्सर नहीं किया है, और करते भी तो हम ये काम नहीं करते हैं, हम आपको नहीं कहेंगे खरीदिए आप। बहुत ही अच्छी कोई बुक होगी तो हम आप उसको ज़रूर रिकमेंड करेंगे। ठीक है, तो पहले वेरी शॉर्ट क्वेश्चंस देख लेते हैं। V S Q very short questions में आया है, सबसे पहले दो हज़ार पंद्रह की बात कर लेते हैं। दो हज़ार पंद्रह में एक क्वेश्चन आया है, which two areas of India produce oranges only. तो ये लिख लेते हैं, एरिया प्रोड्यूसेस ऑरेंजेस।
Orange कब से ज़्यादा प्रोड्यूस होता है? इसका एक आंसर तो मुझे पता है नागपुर में, दूसरा आंसर है चेरापूंजी, ठीक है। तो इसका ध्यान रखिएगा, एरिया प्रोड्यूस ऑरेंजेस, ऑरेंजेस कहाँ प्रोड्यूस होते हैं। इसके बाद दो हज़ार चौदह में क्वेश्चन आया था, वो हम देख लेते हैं। दो हज़ार चौदह में क्वेश्चन आया है, what is the primitive subsistence farming. Okay, primitive मैं सिर्फ टॉपिक के नाम लिख रहा हूँ, पूरा पूरा क्वेश्चन नहीं लिख रहा हूँ। प्रिमिटिव सबसिस्टेंस फार्मिंग, ठीक है। तो ये क्वेश्चन है, इसको अच्छे से देख लीजिएगा और इसमें जितना भी इसके बारे में पढ़ना है पढ़ लीजिएगा, क्योंकि इसको एक क्वेश्चन और दो हज़ार पंद्रह में भी इस ऐसा ही एक क्वेश्चन पूछा गया दो हज़ार पंद्रह में, यही से related, what type of farming is practice by using primitive tools. Okay, तो सबसिस्टेंस फार्मिंग के बारे में ही इसका आंसर है, प्रिमिटिव टूल्स यूज़ करके कौन सा होता है। तो दो बार ये क्वेश्चन आ चुका है, तो इसको अच्छे से ध्यान रखिएगा। इसके बाद है एक और क्वेश्चन जो आया है दो हज़ार चौदह में, दो हज़ार चौदह में क्वेश्चन आया है, बहुत आसान क्वेश्चन है, क्लास सेवन से आप लोग इसको पढ़ रहे हैं। वो what is the period of kharif crop, period of kharif kharif crop का क्या पीरियड है उसके बारे में। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है दो हज़ार चौदह में सेरीकल्चर के बारे में, जो सिल्क की प्रोडक्शन है उससे रिलेटेड, what is sericulture, तो सेरीकल्चर देख लीजिए। दो हज़ार चौदह में ही एक और क्वेश्चन आया है, name any two kharif crop, लिख देते हैं चलिए, name any two kharif crop, ठीक है, क्रॉप्स के बारे में आया है, ठीक है, तो उनके बारे में लिख दीजिएगा। फिर दो हज़ार चौदह में आया है एक और क्वेश्चन, वो है why should the production of pulses be increased, लिख देते हैं why should the production of pulses be increased, increase, give any two reasons, give any two reasons।
ठीक है, इसके बाद क्वेश्चन देख लीजिए, short answer type questions, short answer type questions, short answer type questions. तो शॉर्ट में दो हज़ार पंद्रह में क्वेश्चन आया है, नोट कर लीजिए आप। Which are the two main cropping seasons of India, main cropping season seasons of India, इसके बारे में क्वेश्चन है। इसी के साथ है mention their growing and harvesting period, their growing and harvesting period. हाँ, बहुत आसान ये चैप्टर रहता है, तो इसको आसानी से आप कर सकते हैं अगर ध्यान देंगे पूरा। ठीक है, ग्रोइंग एंड हार्वेस्टिंग पीरियड। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है टू थाउजेंड फोर्टीन फिफ्टीन में आया हुआ है, टू थाउजेंड फोर्टीन फिफ्टीन, ठीक है, उसमें आया हुआ है लैंड रिफॉर्म्स के बारे में। ठीक है, तो describe the institutional and technique changes introduced in the field of agriculture in India in the recent year, describe any technological and institutional reform made in the field of agriculture, या what are the attributes of comprehensive land development programme initiated in India. ठीक है, तो इसमें मैं लिख दे रहा हूँ लैंड रिफॉर्म्स, लैंड रिफॉर्म्स के बारे में, या इसको लैंड डेवलपमेंट प्रोग्राम जो भी हैं, development programme, land development programme है इनिशिएटेड इन इंडिया, इनके बारे में आप पढ़ लीजिए, बुक में दिया है अच्छे से। ठीक है, और इसके बाद है what in next two thousand fourteen में एक क्वेश्चन आया है, what is the agricultural term, agricultural term use for cultivation of fruits. Okay, agricultural term for cultivation of fruit, cultivation of fruit and vegetables Mention its three feature with reference to India. Mention the three features with reference to India. To India, ठीक है। इसके बाद एक क्वेश्चन और है, दो हज़ार आठ के बाद चौदह में पूछा गया, mention any four features of primitive subsistence farming. तो वही मैं लिख दे रहा हूँ, प्रिमिटिव सबसिस्ट, पता नहीं किस टॉपिक पे क्या क्वेश्चन बना दें, तो टॉपिक लिखना ज़्यादा बेटर है, फार्मिंग। इसके बाद दो हज़ार चौदह में क्वेश्चन आया है, काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है, intensive farming and extensive farming में डिफरेंस। तो difference between intensive farming and extensive farming, extensive farming. दो हज़ार चौदह में ही एक और क्वेश्चन पूछा गया है कमर्शियल फार्मिंग के ऊपर, what is commercial farming, mention its three major feature. तो इसको भी अच्छे से पढ़ लीजिएगा, कमर्शियल फार्मिंग के बारे में दो हज़ार चौदह में क्वेश्चन आया है, ठीक है। और अब चलते हैं आगे, दो हज़ार चौदह में क्वेश्चन आया है any three features of Zayed crop. So मैं लिख दे रहा हूँ, इसके बारे में पढ़ के जाइएगा, जायद क्रॉप, ठीक है, इम्पोर्टेंट है, क्रॉप इम्पोर्टेंट है, इस पर क्वेश्चंस आ ही जाते हैं, ठीक है। ज़्यादा बड़ा ये चैप्टर है भी नहीं, मुश्किल तो है ही नहीं बिल्कुल भी, ठीक है, मुश्किल आपको लगेगा नहीं इसमें। दो हज़ार चौदह के बाद दो हज़ार तेरह में क्वेश्चन आया है, name two important beverages beverage crop grown in India. Okay, beverage crop grown in India, basically tea और कॉफ़ी की बात चल रही है, तो उनका ही नाम लिखना है। Who introduce these crops, इनका इंट्रोडक्शन इंट्रोडक्शन इन इंडिया, इन किसने किया था इंडिया में इनको इंट्रोड्यूस, ठीक है। What type of agriculture is followed by their cultivation, ठीक है, type of agriculture followed for their culti, इनके कल्टीवेशन के लिए कौन सा एग्रीकल्चर फॉलो होता है। ठीक, ये क्वेश्चन है, इसको अच्छे से कर लीजिए। इसके बाद टू थाउजेंड थर्टीन में आया है, explain any two geographical condition required for the cultivation of pulses. ठीक है, तो टू थाउजेंड लिख लेते हैं, thirteen geographical conditions, geographical conditions for cultivation of pulses. Pulses name any two important pulses producing states. ठीक है, स्टेट्स प्रोड्यूसिंग पल्सेस, पल्सेस का प्रोडक्शन कहाँ हो रहा है अपने देश में, वो पूछ रहे हैं। इसके बाद है क्वेश्चन टू थाउजेंड थर्टीन में आया है, वो छोटा सा क्वेश्चन है, name the two most important food crops of India, name any state where they are produced. ठीक है, तो ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है। इसके बाद एक इंटेंसिव फार्मिंग के बारे में लिख चुके हैं, डिफरेंस आया है। इनॉर्मस, नेक्स्ट क्वेश्चन है, why is there enormous pressure on land in intensive subsistence farming, तो इसमें हम बात डिस्कस कर ही चुके हैं। इसके बाद दो हज़ार दस में एक क्वेश्चन है, describe their geography three geographical requirement for maize cultivation, तो इसको हम लिख लेते हैं क्योंकि बाकी सारे तो टॉपिक कवर हो ही चुके हैं। ठीक है, three geographical conditions required for maize cultivation, maize cultivation, temperature, rainfall and soil. Name three maize producing states of India. ठीक है, states producing maize, states producing maize. तो ये क्वेश्चन है, ये आया है, नोट कर लीजिए आप। दो हज़ार बारह में क्वेश्चन आया था, ये क्वेश्चन थोड़े रहते हैं इम्पोर्टेंट, तो इसको ज़रूर लिख देता हूँ मैं, क्योंकि इस तरह का जो स्टेटमेंट वाले क्वेश्चंस हैं ये काफ़ी इम्पोर्टेंट हो जाते हैं। अगर ये आते हैं तो ऐसे ही आते हैं। ये मैं स्टेटमेंट लिख लेता हूँ, the decline share decline share of agriculture in the G D P in G D P is a matter of serious concern of serious concern. Explain explain. Explain. Next question है कमर्शियल एग्रीकल्चर, यह आया हुआ है दो हज़ार दस में, ग्यारह, बारह, तेरह और सत्रह में। तो इम्पोर्टेंट हो जाता है इससे डिफरेंस बिटवीन, ये नीचे लिख दे रहा हूँ मैं, difference between commercial agriculture and subsistence agriculture, commercial agriculture and subsistence agriculture. ठीक है, इसके बाद दो हज़ार दस में क्वेश्चन आया है, ये भी स्टेटमेंट वाला क्वेश्चन है, तो दो हज़ार दस का क्वेश्चन लिख लेते हैं। Today Indian farmers are facing a big challenge from international from international competition. What are the various factors responsible for this situation? ठीक है, तो ये है, इस पर क्वेश्चन है what are the various factors, तो फैक्टर्स लिख दे रहा हूँ, what are the factors responsible for this situation. दो हज़ार आठ primitive farming, subsistence farming, write any four features of इसके, है ना, इसके पे क्वेश्चन आ ही गया, फीचर्स लिख लेना इसके। प्रिमिटिव सबसिस्टेंस फार्मिंग फीचर्स इसके इम्पोर्टेंट हैं, प्रिमिटिव सबसिस्टेंस फार्मिंग आ गया है कई बार। नेक्स्ट क्वेश्चन भी subsistence agriculture state practice certain parts of Indian country, give reasons. तो सबसिस्टेंस फार्मिंग इंपॉर्टेंट है, इम्पॉर्टेंट है। इसके बाद एक क्वेश्चन है राइस और वीट में डिफरेंस, वो which are the two staple food crop of India, दो हज़ार तेरह में आया हुआ क्वेश्चन है। Two staple food crop of India, compare the contrast, इनका comparison, compare the contrast, sorry compare and contrast है, compare and contrast the climatic and soil requirements of them, of both। ठीक है, दोनों की करनी है। इसमें आएगा आपका राइस एंड वीट, तो राइस एंड वीट का कंपैरिजन आपको पढ़ना है। अब आ गए हम लॉन्ग क्वेश्चंस की तरफ। लॉन्ग क्वेश्चंस हमको डिस डिस्कस करने हैं, इसके कौन से इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं। ठीक है, तो इसमें सीधा सीधा मैं आपको बताऊंगा टॉपिक्स के बारे में, कौन से इंपॉर्टेंट टॉपिक्स पे क्वेश्चन आया है। तो लिख लेते हैं लॉन्ग लॉन्ग क्वेश्चन दो हज़ार दस ग्यारह पंद्रह में क्वेश्चन आया, क्वेश्चन पढ़ दे रहा हूँ मैं। Describe any four reforms brought in the Indian agriculture after independence through the efforts of the Indian government. What initiatives have been taken by the government to ensure an increase in agriculture production? तो भैया लैंड रिफॉर्म्स के बाद है में बात है, है ना, तो मैं लिख दे रहा हूँ reforms in Indian agri Indian agriculture, ठीक है, आफ्टर इंडिपेंडेंस, आफ्टर, तो जितना भी रिफॉर्म हुआ इंडिपेंडेंस के बाद ही हुआ, अंग्रेज तो खोखला कर गए थे देश को, ठीक। तो ये reform in Indian agriculture independence. इसके बाद में क्वेश्चन है, ठीक है, बेवरेज क्रॉप्स के बारे में, जो ब्रिटिशर्स, मतलब टॉपिक ही सिर्फ लिख दे रहा हूँ, ब्रिटिशर्स ने इसको इंट्रोड्यूस किया था दो हज़ार दस, पंद्रह, बारह में, तेरह में, ये आ चुका है रिपीटेडली, कई सेट में बारह, तेरह, पंद्रह के कई सेट्स में आया है, तो मार्क कर दिया है मैंने बेवरेज क्रॉप के बारे में। तो बेवरेज क्रॉप के बारे में जितना दिया है वो पूरा पढ़ लीजिएगा। बेवरेज क्रॉप्स ऑफ इंडिया, इस पर बहुत सारे क्वेश्चंस आए हैं, मैं क्वेश्चंस एक बार पढ़ दे रहा हूँ। Name the most important beverage crop of India, describe the suitable climatic conditions required for its growth, also mention the major states producing that crop. दूसरा क्वेश्चन आया है, describe any three geographical condition required for tea cultivation, name any two producing states of tea. Next question आया है, name the important beverage beverage crops introduced by the British in India, explain the geographical conditions needed for its cultivation, write any two important states where it is grown. और लास्टली पूछा गया इस तरीके से, describe any four geographical condition required for the growth of tea, mention the two major tea producing states of South India. तो इसके बारे में आप दोनों पढ़ लीजिए, बेवरेजेस क्रॉप क्या हैं, कॉफ़ी और टी के बारे में कहाँ कहाँ क्या प्रोड्यूस हो रहा है, ठीक। इसके बाद है नेक्स्ट क्वेश्चन दो हज़ार बारह और पंद्रह में पूछा गया है, ठीक है, दो हज़ार बारह और पंद्रह में पूछा गया है क्वेश्चन है, describe various technological and institutional reform, so green which lead to the green and white revolution in India, ठीक है। तो green revolution and white revolution, इनके बारे में जो भी आपकी बुक में है सब पढ़ लीजिए। क्वेश्चन पता नहीं क्या पूछा जाए, कोई नहीं जानता। फिर दो हज़ार दस, ग्यारह, बारह और तेरह, इसके बाद ये इसमें क्वेश्चन दिया, explain the favourable geographical condition required for the production of rice. Okay, favourable conditions for rice production. तो राइस प्रोडक्शन पे क्वेश्चन आ सकता है, उसको ध्यान रखिएगा, वो पूछा गया है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन दो हज़ार आठ, दस, ग्यारह, बारह में पूछा गया है। दो हज़ार आठ, दस, ग्यारह और बारह में पूछा गया ये question. Explain the favourable climatic condition required for the production of rubber. तो production of rubber, production of rubber, climatic condition, climatic conditions, या जितना भी इसके बारे में बुक में दिया है तो वो पढ़ लीजिए। ठीक है, उसमें सब कवर हो ही जाएगा तो ज़्यादा अच्छा है। ठीक है, एक क्वेश्चन दो हज़ार दस और तेरह में पूछा गया, फीचर्स ऑफ टॉपिक लिख दे रहा हूँ मैं, क्वेश्चन में पढ़ दूंगा, features of Indian agriculture, features of Indian agriculture question इस तरीके से पूछा गया है। Name any three features of Indian agriculture. दूसरा पूछा गया what are the factors responsible for the backwardness of Indian agriculture. Lastly पूछा गया describe any four features of Indian agriculture. तो तीन या चार यार बैकवर्डनेस पूछा गया है, तो इसके बारे में आप नोट कर लीजिए। ये क्वेश्चन पूछा गया है फीचर्स ऑफ इंडियन एग्रीकल्चर। इसके बाद क्वेश्चन है दो हज़ार बारह में, दो हज़ार बारह में which crop is known as golden fibre. तो भैया गोल्डन फाइबर सर्च कर लो, कहाँ है बुक में, गोल्डन फाइबर इंपॉर्टेंट लग रहा है, तो जब बारह में ही अलग तरीके से पूछा गया। Explain two geographical conditions essential for the cultivation of this crop, mention any four uses, और what is known as golden fibre, where it is grown in India and why, describe various uses of this fibre. तो गोल्डन फाइबर जहाँ तक समझ में आ भी गया होगा आपको, जूट की बात चल रही है, जूट, झूठ नहीं जूट, ठीक है, जूट की बात चल रही है। इसके बाद क्वेश्चन पूछा गया है दो हज़ार पंद्रह में और बारह में, ठीक है, वो क्वेश्चन था name any four oil seed produced in India. तो oil seeds produced in India, ठीक है, इस पर क्वेश्चन आया है, तो इसको क्वेश्चन में क्वेश्चन में पढ़ दे रहा हूँ। Name any four oil seed produced in India, what is their economic importance. दूसरा पूछा गया बारह में, name any four oil seed produced in India, explain the importance of oil seed in our day to day life. ठीक, इसके बाद दो हज़ार बारह में एक क्वेश्चन और पूछा गया है, What type of climate is required for the cultivation of wheat, ठीक है, तो कल्टीवेशन ऑफ वीट, तो जो लोग गांव से जुड़े हुए हैं उनको तो ये आंसर आसानी से वो कर लेंगे। Name any four important wheat producing states of India, ठीक है, तो इस पर क्वेश्चन आएगा, कर ही देना। पंजाब का नाम आएगा, हरियाणा, उत्तर प्रदेश, वेस्टर्न यूपी यानी मध्य एमपी का नाम आएगा, ठीक है, ये मेन स्टेट्स हैं। इसके बाद दो हज़ार आठ, नौ, दस में क्वेश्चन आया है, describe the temperature and climatic condition required for the cultivation of sugar cane, cultivation of sugar cane, तो मेरठ में बहुत होता है शुगर केन, मेरठ बागपत में। Name the leading producers, question दो तरीके से और पूछा गया है, और एक तरीके से और पूछा गया। What geographical condition required for the cultivation of sugar cane, name the two largest producing state of the sugar cane. तो बहुत आसान है, उत्तर प्रदेश लार्जेस्ट प्रोड्यूसर है इसका, specially western U P. Other state हैं गंगा प्लेन, बिहार, पंजाब एंड हरियाणा, ठीक है, तो ये है लार्जेस्ट प्रोड्यूसर you हमारी यूपी है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन दो हज़ार आठ, बारह और पंद्रह में पूछा गया, ठीक है। क्वेश्चन था what is the plantation agriculture, write some features of the plantation agriculture. तो टॉपिक लिख देते हैं प्लांटेशन एग्रीकल्चर, इसके बारे में बेटा पढ़ लीजिए। इसको एक तरीके से और पूछा गया, describe any four characteristics of plantation agriculture. दो हज़ार पंद्रह में है, why has agriculture sector in India got a major setback in spite of increase in G D P growth rate, ठीक है। Why has the agriculture sector in India got a major setback, why has agriculture पूरा नहीं लिख रहा हूँ, sector in India got major setback in spite in spite of increased G D P rate. Reason ये था कि जो बूम आया था वो I T sector में आया था, एग्रीकल्चर में बूम नहीं आया था, यही एक रीज़न है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दो हज़ार तेरह में पूछा गया क्वेश्चन है, सेकंड लास्ट क्वेश्चन होगा long. Give an account on oil seed, तो दो ये इस पर हम बात कर चुके हैं। State the importance of groundnut and the name two states where it is grown. के बाद एक और क्वेश्चन है दो हज़ार चौदह में आया गया, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हो सकता है, compare the geographical conditions required for the production of cotton and jute, ठीक है, तो production of cotton versus production of jute, इसके बारे में जो पढ़ सकते हैं पढ़ लीजिएगा आसानी से। तो ये क्वेश्चंस थे इम्पोर्टेंट अभी तक इस चैप्टर से, ठीक है। एक क्वेश्चन और है, चलिए लिख देते हैं। राइस कल्टीवेशन का था तो हम डिस्कस कर ही चुके हैं इसको, तो चलिए डिटेल में नहीं जा रहे हैं, ठीक है। तो ये अभी तक के इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस हैं जो हमको करने हैं, ठीक है। अभी आपको अगर और क्वेश्चंस पूछने हैं कुछ भी तो आप पूछते ही रहते हैं, तो हम जवाब देने की पूरी पूरी कोशिश करते हैं। ये ज्योग्राफी के क्वेश्चन थे एग्रीकल्चर चैप्टर से क्लास टेंथ के लिए। दूसरा जो वीडियो होगा इसमें वो होगा मिनरल एंड एनर्जी रिसोर्सेज, जो अपने आप में बहुत इम्पॉर्टेंट और बहुत आसान और अच्छा चैप्टर है। हालांकि इसमें से क्वेश्चंस आ जाते हैं बहुत सारे। उसके बाद है मैन्युफैक्चरिंग इंडस्ट्रीज़ के बारे में क्वेश्चन, तो जो आपके जो जो चैप्टर हैं जो आपने लिए हैं पढ़े हैं तो वो कीजिएगा। इसके बाद है life lines of national economy शुरू हो जाएगा, ठीक है। I think कितने चैप्टर हैं ज्योग्राफी में मैं देख लेता हूँ एक बार। हाँ, सात चैप्टर हैं, तो चार हमने कर लिए हैं, तीन हमारे बचे हैं। तो जल्दी से जल्दी मैं कोशिश करूँगा कि वीडियो बना के आपके लिए डाल दूँ, जिससे आपकी मदद हो सके कंपार्टमेंट एग्जाम को क्लियर करने में, ठीक है। अच्छे से तैयारी करते रहिए, कंपार्टमेंट बहुत भारी एग्जाम नहीं होता है, आसानी से क्लियर हो जाएगा अगर आप मेहनत करेंगे। तो बस चलते हैं अभी, ईश्वर से ही प्रार्थना रहेगी कि आप सब खुश रहें, आबाद रहें, जहाँ रहें जिंदाबाद रहें। नमस्कार, धन्यवाद, जय हिंद।